शहर में लगातार बढ़ते कोरोना संक्रमण के बीच जिला प्रशासन ने सेवाकुंज हॉस्पिटल को कोविड केयर सेंटर घोषित करने का फैसला लिया। इस संबंध में आदेश जारी कर खास निर्देश भी दिए गए हैं। देखिए ये रिपोर्ट। कलेक्टर मनीष सिंह द्वारा सेवाकुंज हॉस्पिटल को कोविड केयर सेंटर घोषित किया गया है। कलेक्टर सिंह ने निर्देश दिए हैं कि कोविड केयर सेंटर में कोविड उन्नीस पॉजिटिव लक्षण रहित व्यक्तियों को ही रखा जाए। साथ ही सेंटर पर विद्युत की वैकल्पिक व्यवस्था भी की जाए। इसके साथ ही आवश्यकता अनुसार ऑक्सीजन की व्यवस्था भी रखें। किसी भी व्यक्ति को लक्षण होने पर कोविड अस्पताल में भर्ती कराने की व्यवस्था सुनिश्चित की जाए। इसके साथ ही मंत्री तुलसी सिलावट ने अस्पताल में ऑक्सीजन प्लांट लगाने के लिए पच्चीस लाख रुपए की सहायता राशि देने की घोषणा भी की।
मेरी खुद की विधानसभा जो सेवाकुंज कनाड़िया है, उसको मैंने बोला है, अभी उसको कोविड केयर सेंटर में कर दिया है और ऑक्सीजन का प्लांट लगाने के लिए मैंने पच्चीस लाख दिए हैं, क्योंकि विधायक निधि से, और साथ में कम पड़ेंगे तो और दूंगा और दूंगा। इसी प्रकार से एक कोविड केयर सेंटर सांवेर में चालू कर रहे हैं, उसके भी मैंने ऑक्सीजन प्लांट के लिए पच्चीस लाख रुपए दिए। और हमने गीता भवन ट्रस्ट वो है, उसका भी अस्पताल चालू कर रहे हैं, उसमें भी सारे सांसद विधायक में कम से कम करोड़ों रुपए इकट्ठा कर रहे हैं, वहाँ भी ऑक्सीजन प्लांट लगाना है। ये एक अच्छी खबर है। मैंने कहा ना कि मुख्यमंत्री प्रतिदिन समीक्षा करते हैं हर जिले की, मध्य प्रदेश के हर जिले की समीक्षा करते हैं, हर आला अफसर से हर जिले का और प्रभारी मंत्री से जानकारी लेते हैं। कोई कठिनाई कोई समस्या हो तो उसका तुरंत समाधान करने का प्रयास करते हैं।
अस्पताल प्रबंधन की माने तो अस्पताल में कोविड मरीजों को रखने की पूरी तैयारी है। साथ ही पहले ही हर व्यवस्था को प्रबंधन ने पुख्ता कर लिया है।
हमने यहाँ पर सबसे पहली तैयारी तो कोरोना पेशेंट के आने आने की, जिसको कहते हैं सेपरेट एंट्री, क्योंकि कोरोना पेशेंट को बाकी सारे पेशेंट से अलग रखना पड़ता है। तो हमने सबसे पहले एक सेपरेट एंट्री बनाई उनके लिए। उसके अलावा जितना नर्सिंग स्टाफ ज़रूरी था उतना हमारे यहाँ पहले से था, क्योंकि हम हॉस्पिटल के साथ में एक मेडिकल कॉलेज के लिए भी जा रहे थे, तो हमारा तीन सौ बिस्तर का पूरा अस्पताल रेडी है, उसके साथ में नर्सिंग स्टाफ पूरा रेडी है, जितने रिक्वायर्ड डॉक्टर्स थे, जैसे कि हमें मेडिसिन डॉक्टर्स लगते हैं वो रेडी है, एक ऑन कॉल पल्मोनोलॉजिस्ट जो कि स्पेशलिस्ट होता है अपना टी बी चेस्ट का, उसके लिए चेस्ट फिजिशियन, वो हमने एक ऑन कॉल रख रखा है और साथ में एक ऑन रोल भी है। तो इस तरीके से हमने सारी तैयारियां कर ली थी। फिर उसके बाद जो हमारी जो प्रॉब्लम आई, जिस वजह से हम उसको कोरोना सेंटर की तरह नहीं शुरू कर पाए या गवर्नमेंट भी इसके अंदर नहीं कर पाई, उसका रीज़न था कि आइनॉक्स के द्वारा हमारे यहाँ ऑक्सीजन टैंक लगाया गया था, आइनॉक्स कंपनी द्वारा। और जैसे कि सबको पता है कि आइनॉक्स कंपनी का बहुत बड़ा फेलियर हुआ और वो कहीं भी पूरे हिंदुस्तान में ऑक्सीजन, लिक्विड ऑक्सीजन सप्लाई करने में नासमर्थ रही, असमर्थ रही। इस वजह से हमने हमारे साथ में ही हमारा सिस्टर कॉलेज बोल सकते हैं, सिस्टर कंसर्न बोल सकते हैं, जेके हॉस्पिटल है भोपाल में, L N C T group का, वहाँ पर छः सौ से आठ सौ पेशेंट अभी भर्ती हैं। उनको ऑक्सीजन की कमी पड़ रही थी क्योंकि उनके यहाँ ऑक्सीजन रखने की जगह नहीं थी, तो हमने हमने यहाँ से टैंक निकलवा के वहाँ भिजवाया ताकि कम से कम अभी के लिए जब तक यहाँ सेंटर चालू नहीं होता चालीस से पचास लोगों को रोज़ की ऑक्सीजन मिल जाए, रोज़ का उनका प्रवाह हो जाए, उनको हेल्प हो जाए, उतने लोगों की जान तो हम बचा सकते। अभी कोविड सेंटर का ऐसा हुआ है कि हम लोग हम प्रशासन के साथ में मिलके हमें प्रशासन ने इंस्ट्रक्शंस दिए कि आप इसको किस तरीके से स्टार्ट कर सकते हो। हमने बोला कि सर अभी तो हम कोविड केयर सेंटर कर सकते हैं क्योंकि ऑक्सीजन की प्रॉब्लम है। तो विधायक जी ने और हमारे माननीय मंत्री तुलसी सिलावट जी ने विधायक निधि से हमें पच्चीस लाख रुपए आवंटित किए और कहा कि आप यहाँ पर ऑक्सीजन प्लांट लगाइए, ऑक्सीजन जनरेशन प्लांट लगाइए, जिसका हमने अभी ऑर्डर कर दिया है। और कंपनी ने करीबन बीस से इक्कीस दिन का कहा है कि बीस इक्कीस दिन में या हो सकता है चार हफ्ते के अंदर यहाँ पर ऑक्सीजन प्लांट लगा देंगे। तब तक के लिए विधायक जी का ही सजेशन था कि तब तक लोगों की मदद करो आप, एरिया के लोगों की, जो लोग आइसोलेट होना चाहते हैं, जो लोग केवल स्टेबल हैं, जिनको ऑक्सीजन की ज़रूरत नहीं है और केवल हॉस्पिटल में हॉस्पिटल केयर चाहते हैं, टाइम पे दवाइयाँ मिल जाएँ, डॉक्टर देख ले, ये सारी चीज़ें हो जाए, उसके लिए हमने एक कोविड केयर सेंटर यहाँ पर चालू किया है ताकि जब तक ऑक्सीजन नहीं आती जब तक कोविड केयर सेंटर रहे। ऑक्सीजन आते ही हमारे पास क्योंकि सारी तैयारियाँ हैं, सारे डॉक्टर्स और सब कुछ है, हम इसको कोरोना हॉस्पिटल या कोविड कोविड हॉस्पिटल के अंदर कन्वर्ट कर लें।
बहरहाल अब देखने वाली बात तो यह होगी कि इस कोविड केयर सेंटर के शुरू हो जाने के बाद मरीजों को कितना लाभ मिल पाता है। Bureau report, M P news Indore.